न्याय के लिए संगर्श करना पड़ता है पूरी घटना दलित दमन की है कितनी यातना, कितना प्रिशासनिक, हड़ धर्मिता और कितनी ताना शाही मोहन सरकार की बीजेपी की सरकार की दलितों के खिलाफ है उसका आज प्रत्यक्ष प्रमान मिला जब हम बार-बार ये कहते हैं कि भारती जनता पारटी की विचारदारा अंबेट करके विरोधी विचारदारा है उसको आज प्रमानित किया मोहन भीया की सरकार ने उनके प्रशासनि ने उनके मंत्रा लेना अल्टिमेटली जुकना पड़ा या न्याय देना पड़ा मैं सभी कारी करता जो यहां उपस्ते थे सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ सभी हमारे मीडिया के कर्मियों को खूब साधुवाद देना चाहता हूँ उन्हें एसे इशू को पब्लिक डोमेंड में लाया मेरे तक पहुचाया और हमने कांग्रेस पार्टी का विपक्ष का दाइत्व निभाया और इस इशू को दलीतों के खिलाब जो अत्याचार अनाचार हूरें उसके लिए एक उधारण के रूप में लिया जैसा मैंने कहा छे लोग सस्पेंड हुए है चार और एक पाँच सस्पेंड हुए है अभी आने वाले समय में सब पे कोर्ट से इनकी नोकरी की परेशानी आईगी मैं सभी कर्मिचारियों से अधिकारियों से इस पूरे मुद्दे के माध्यम से बात करना चाहता हूँ कि आप बीजेपी के नोकर बनना बन करो आप प्रशासन का दाईत्व निभाव सर्विस रूल के बुक के जो निर्देश आपको मिलते हैं या उसकी शपत लेते हैं उसको निभाव अनिता जो गरवड करेगा बीजेपी के निता उसके घर रहेगा आपके खिलाफ हम एफायर कराएं जिसमें बीजेपी की नोकरी करी उसके खिलाफ कांग्रेस पार्टी का कारी करता सड़क पे रहेगा मैं फिर से एक बार जो तंत्र होता है उसके भरोसा होना चाहिए विश्वास होना चाहिए और उसके हमें सम्मान करना चाहिए वो चाहे पुलिस प्रिशासन हो चाहे जिला प्रिशासन हो पर अगर वो नोकर unicorn बनेगा तो उसका हम तिरस्कार करेंगी उसके खिलाब लड़ाई लड़ेगी यह उधारन、 उसका एक जीता जाकता है हमारी बहन को न्याय मिले उसकी फायर हुई इन लोगों के खिलाब जात चल रही है अब कोई भी कमी दिखेगी तो हम वेबेक तनखा जी से मेरी बात हुई है इसी दोरान उन्होंने आश्वस किया है कि इसको हाई कोट और सुप्रिम कोट कहीं भी लड़ना पड़े तो बेहन को न्याय दिलाएंगे और दोश्यों को सजा